So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे चार BANKING SHARES के बारे में। ये चारों ही शेयर्स काफ़ी छोटे हैं बट रिटर्न्स काफ़ी तगड़े दे रहे हैं। कई सालों के रिकॉर्ड्स ब्रेक कर रहे हैं गाइस। काफ़ी टाइम बाद ऐसी बढ़ोतरी हमें इन शेयर्स में देखने को मिली है। बात होगी Yes Bank, PNB, Central Bank, South Indian Bank. काफ़ी बेहतरीन रिटर्न इन शेयर्स की ओर से हमें देखने को मिल रहा है। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो पहले बात होगी Yes Bank लिमिटेड की। Yes Bank लिमिटेड ने आरबीआई ने अप्रूवल दे दिया है वेरवेंट और यहाँ पर केरलाइल को 9.99% स्टेक यहाँ पर एक्वायर करने के लिए। बिल्कुल यहाँ पर स्टेक बेच के यहाँ पर Yes Bank फंड यहाँ पर जो पैसा है वो यहाँ पर रेज करने वाली है। तो एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ के बाद स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम आया था। यहाँ पर Yes Bank में कई बड़ी न्यूज़ हमें देखने को मिली है जिसके बारे में मैं प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। बट सबसे दो तगड़ी न्यूज़ यही है कि 9.99% जो स्टेक है केरलाइल और वेरवेंट जैसे यहाँ पर अक्वायर करेंगे। आरबीआई ने बिल्कुल दो लेटर्स दिए हैं Yes Bank को, जिसमें यहाँ पर निवेशकों के साथ निवेशकों के साथ जो इन्वेस्टर्स हैं उनके साथ यहाँ पर मीटिंग हो सकती है और इसके बाद बिल्कुल इस ये जो प्रोसेस चल रही है इसे आगे यहाँ पर कंटिन्यू किया जा सकता है। और साथ ही गाइस यहाँ पर Yes Bank ने 48,000 करोड़ का जो यहाँ पर इनके ऊपर जो डेब्ट था, जो डेब्ट लोन है वो ट्रांसफ़र किया था यहाँ पर जेसी को, जेसी फ्लावर को, जेसी फ्लावर एआरसी आपको पता ही होगा वो न्यूज़ के बारे में। उसके बाद भी यहाँ पर जो ये दो स्ट्रॉन्ग न्यूज़ है उसके बाद Yes Bank में बिल्कुल बढ़ोतरी आ गई है। आज भी हम एक्सपेक्ट कर ही रहे थे कि एक बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिलेगी और वो आपके सामने है। 23.70 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर क्लोजिंग इस शेयर ने दी है। 2.60 रुपीज़ तक की एक बढ़त हमें देखने को मिली है यहाँ पर 12.32% के हिसाब से। बिल्कुल शानदार ग्रोथ हमें इस शेयर में देखने को मिल रही है। Yes Bank लिमिटेड बेहतरीन शेयर यहाँ पर एक तगड़े मोमेंटम की ओर जा रहा है, बेहतरीन रिटर्न दे रहा है। पिछले पाँच दिनों की ही अगर बात करें छः रुपये बीस पैसे तक की बढ़त है 35.43% के हिसाब से। यहाँ पर लेवल्स की बात करेगा इस तो लेवल्स भी आप देख सकते हो। इस रेंज को हम बात कर रहे थे कि ब्रेक करेगा और उसने ब्रेक कर भी दिया। और यहाँ पर जो एक गैप डाउन यहाँ पर हुआ था काफ़ी टाइम पहले की मैं बात कर रहा हूँ 2020 की, उस गैप को भी ऑलमोस्ट इसने फील कर दिया है। बट यहाँ पर ये जो इम्पोर्टेंट लेवल है इसके ऊपर सस्टेन अगर Yes Bank कर लेता है तो और बड़े मोमेंटम्स हमें आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगे। थर्टी रुपीज़ तक भी ये शेयर जा सकता है।
यहाँ पर अगर देखें इस लेवल से एक बढ़ोतरी हमें देखने को मिली थी, यहाँ से रिजेक्शन था, यहाँ से रिजेक्शन था, यहाँ से भी रिजेक्शन था। कई बार इन पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शंस मिले हैं, यहाँ पर सपोर्ट भी है। और एक काफ़ी टाइम के बाद जो कंसोलिडेट यहाँ पर किया था, एक से डेढ़ साल के बाद इतना सब्र रखने के बाद Yes Bank में फाइनली जब ब्रेकआउट मिला था, उसके बाद भी ये नीचे की ओर आ गया था। बट तो भी एक बड़े मोमेंटम के बाद आप देख सकते हो बिल्कुल प्योर प्राइस एक्शन काम करता है, बड़े लेवल्स हो छोटे लेवल्स हो, और उसके बाद के रिटर्न देख लो। भले न्यूज़ का इम्पैक्ट पड़ा है बट न्यूज़ का इम्पैक्ट पहले भी था और ये फेक ब्रेकआउट्स मिले थे, बट स्ट्रॉन्ग न्यूज़ का इम्पैक्ट आप खुद ही देख सकते हो गाइस। और बिल्कुल प्राइस एक्शन प्लस न्यूज़ यहाँ पर रिटर्न्स मिल रहे हैं। और मैं बात कर रहा था कि इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर सस्टेन करेगा, हाँ बिल्कुल सस्टेन कर लेता है तो यहाँ पर Yes Bank बिल्कुल तगड़े रिटर्न देगा ही देगा। अब बात होंगी central bank of India. Central bank of India की बात करें थर्टी नाइन पॉइंट एटी रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। सिक्स पॉइंट ज़ीरो फाइव रुपीज़ के अराउंड अगर देखा जाए तो इस शेयर में हमें तगड़ी बढ़त देखने को मिली है। 17.93% के हिसाब से यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये ग्रोथ कंटिन्यू हो रही है और बिल्कुल आगे भी ये ग्रोथ हो सकती है, क्योंकि पास्ट वन मंथ की ही अगर बात करें तो कंटिन्यू यहाँ पर रिटर्न्स मिल रहे हैं। 17.25 रुपीज़ तक ये ऑलरेडी रिटर्न दे चुका है 76.50% के हिसाब से। यहाँ पर जो एक ग्रोथ है शानदार ग्रोथ है गाइस, आगे भी ये ग्रोथ कंटिन्यू होगी और यहाँ पर जो ये रिटर्न है बिल्कुल प्लस हो गए ही हो गए। और आई होप कि ये जो रिटर्न्स हैं और अच्छे हो, क्योंकि लेवल्स यहाँ पर बात करें उनके साथ साथ ही यहाँ पर न्यूज़ भी है। फर्स्ट फाइनेंस और CENTRAL BANK की डिप्यूटीज़ मीटिंग है और यहाँ पर आज ही से स्टार्ट हो रही है, जिसका इम्पैक्ट स्टॉक के ऊपर पड़ा। कई बड़े डिसीजंस इस मीटिंग के अंडर लिए जा सकते हैं। टारगेट की बात करें तो टारगेट ओपन है। यहाँ पर एक्सपेक्टेड टारगेट की अगर बात करूँ तो हमें लगता है कि इस रेंज में कंसोलिडेशन के बाद ही नीचे की ओर आया था और इसी लेवल को इसने ब्रेक भी किया है। यहाँ से सस्टेन करने के बाद स्टॉक सिक्सटी फाइव रुपीज़ के अराउंड इजी तरीके से जाता हुआ नज़र आने वाला है। वही गाइस यहाँ पर थ्री मंथ के टाइम फ्रेम पर भी अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर लेवल से शेयर में एक हमें तेज़ी देखने को मिली थी, यहाँ से गिरावट आई थी, यहाँ से भी एक रिजेक्शन आया था, फिर यहाँ पर स्टॉक ने एक सपोर्ट लिया। अपसाइड डाउन मोमेंटम के बाद अगर देखा जाए तो स्टॉक में यहाँ पर ब्रेकआउट मिलने के बाद हमें सीधा वन सिक्सटी रुपीज़ के अराउंड का टारगेट दिखता है CENTRAL BANK में। काफ़ी बड़ा मोमेंटम यहाँ पर ये शेयर अचीव, अगर मोमेंटम अगर कंटिन्यू रहता है तो काफ़ी बड़े टारगेट से शेयर अचीव करने वाला है। जिस तरीके से यहाँ से स्टॉक में इतनी बढ़त देखने को मिल सकती है तो यहाँ से भी ये बढ़त आगे कंटिन्यू होगी।
PNB की बात करें, पंजाब नेशनल बैंक में अगर आप देखोगे 59.80 रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया। 1.70 रुपीज़ के अराउंड की अगर देखें एक अच्छी बढ़त भी है 2.93% के हिसाब से। वही यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में वन मंथ के टाइम फ्रेम पर अच्छे रिटर्न्स है गाइस, अच्छे रिटर्न्स है 15.85 रुपीज़ तक का 36.06% के हिसाब से ग्रोथ देखने को मिल रही है। हाल ही में पंजाब नेशनल बैंक ने यहाँ पर एक प्लान के थ्रू थाउजेंड करोड़ का बॉन्ड इशू यहाँ पर करवाया, बिल्कुल कैपिटल को अप करने के लिए। अब बात करेंगे South Indian Bank लिमिटेड की। बिल्कुल South Indian Bank लिमिटेड एक यहाँ पर जो सब्सक्राइबर है उन्होंने कहा था इसके बारे में डिस्कस करने को, बिल्कुल यहाँ पर हम कर रहे हैं। 19.50 रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। वन रुपीज़ तक की एक ग्रोथ देखने को मिली है, 5.41% के हिसाब से ये ग्रोथ रही है। वन मंथ की बात की जाए तो वन मंथ में आप देख सकते हो कंटिन्यू ग्रोथ है। 5.30 रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें रिटर्न्स देता हुआ नजर आ रहा है 37.32% के हिसाब से, और ये ग्रोथ आगे भी कंटिन्यू हो सकती है। यहाँ पर अगर देखें, यहाँ से स्टॉक में सपोर्ट है, यहाँ से सपोर्ट है, यहाँ से कई बार इन लेवल्स पे इसने सपोर्ट लिया है और यहाँ से जो टारगेट निकल के आते हैं थर्टी रुपीज़ तक के टारगेट्स यहाँ पर निकल के आते हैं। बिल्कुल आने वाले टाइम में ये शेयर जा सकता है। और यहाँ पर ये जो लेवल है ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और गाइस यहाँ पर अगर आप देखोगे तो शेयर में ये इस पर्टिकुलर लेवल में अगर देखा जाए, यहाँ से कंसोलिडेट करके एक फॉल आया था, यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर यहाँ से रिजेक्शन आया, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक यहाँ से कंटिन्यू ऊपर की ओर यहाँ पर ग्रोथ कंटिन्यू कर सकता है। स्टॉक में थर्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड के लेवल्स इजी तरीके से अचीव होने वाले हैं। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो जो चार BANKING SHARES हैं उनके बारे में इस वीडियो में हमने डिस्कस किया। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस, और कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले शेयर्स का एनालिसिस आप खुद भी एक बार कर लेना। Thank you.